EVS pedagogy for 2021 CTET exam top 10 questions की ट्वेल्थ वीडियो आपके सामने है। 11 वीडियो हम और ले चुके हैं ईवीएस की, जिसके लिंक आपको मिल जाएंगे या फिर आप हमारे चैनल को वीडियोस को खोलेंगे चैनल की तो आपको वहां पर मिल जाएंगी। ये 12वीं वीडियो ज़बरदस्त 10 क्वेश्चंस की होने वाली है जो ईवीएस के अंदर आपको कितनी जानकारी ये मापेगी। और Ctet के अंदर ये जो ईवीएस की तैयारी हम करवा रहे हैं ये और भी अच्छे तरीके से आप कर सकते हैं अगर आप हमारे बैक टू स्कूल की एंड्रॉयड एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें। 10,000 से ज़्यादा स्टूडेंट इंस्टॉल करके फ़ायदा उठा रहे हैं, क्योंकि Ctet के एग्जाम में 90% से ज़्यादा चीज़ें हमारे बैक टू स्कूल की ऐप के अंदर से ही आएंगी, चाहे नोट्स हो, चाहे pdf हो, चाहे मॉक टेस्ट हो, बाईलिंगुअल है, वहीं से ही सारी चीज़ें आएंगी आपके एग्जाम में। तो सब्सक्रिप्शन लीजिएगा। आज सब्सक्रिप्शन लिया भारती ने, कल लिया श्वेता सिंह, अमृता कुमारी, नेहा सिंह, सोनू लाल और विवेक कुमार ने। इनकी तरह आप भी सब्सक्रिप्शन ले और अपने एग्जाम को क्लियर करने के लिए आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाएं। तो चलिए दोस्त पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, ईवीएस पढ़ाने के दौरान दृश्य विज्ञापन का उपयोग करने का उद्देश्य क्या है? What are the purpose using visual aids using teaching EVS? यानी कि आप while teaching EVS why do you use visual aids? ऐसे साधन जो बच्चों को जो बच्चों को दिखे भी, वो दृश्य साधन कहलाते हैं। जैसे कि चार्ट हुआ, और ये सारी चीजें बच्चे की लर्निंग को और अच्छा बना देती हैं। To make this study simple, to be more knowledgeable, to complete the syllabus, to make discipline discipline in the class. Answer बताइए क्या होगा इसमें। देखिए, to make the subject simple, किसी भी विषय को सरल बनाने के लिए आप विजुअल एड्स का प्रयोग करते हो। मान लो आप बच्चों को एक चीज पढ़ा रहे हो, सोलर सिस्टम। सोलर सिस्टम का आपने क्या दिखा दिया बच्चों को, चार्ट दिखा दिया, जो एक विजुअल एड है। तो इससे क्या हुआ, इससे जो सब्जेक्ट हुआ, जो टॉपिक हुआ, जो आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं, वो क्या बन जाता है, इजी बन जाता है। छात्र अवधारणाओं को आसानी से समझ सकते हैं और ज्ञान को सार्थक भी बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृतिका जो घर में अधिक बात नहीं करती वह स्कूल में बहुत बोलती है, वह कक्षा कक्ष में चर्चाओं में एक्टिव रूप से हिस्सा लेती है। यह किस चीज को प्रदर्शित करता है? Kritika who doesn't talk much at home talks a lot at school, she actively takes part in discussion in the classroom, it shows that. पहला, विद्यालय एक ऐसा स्थान ऐसा स्थान है जहां उसके विचारों को सम्मान मिलता है। ये क्वेश्चन बार बार आया है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है।
A school is the place where her thoughts are get acknowledged. बच्चे के विचारों को सम्मान जहां पर मिलेगा, जहां पर बच्चे की बात एक्टिवली सुनी जाएगी, और जहां पर बच्चे को लगेगा कि मेरी बात कोई सुन ही नहीं रहा है, वहां पर बच्चा नहीं बोलेगा। और जहां पर लगेगा कि बच्चे की बात सुनी जा रही है, समझी जा रही है, उस बात को वैल्यू दिया जा रहा है, वहां पर बच्चा क्या करेगा, खुलकर अपने विचारों को प्रदर्शित करेगा। इसलिए बच्चों को जब भी आपको मौका देना है तो आपको खुले तरीके से मौका देना है उन्हें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तीसरा क्वेश्चन है आपके सामने, नीचे दिए गए कुछ एक्टिविटी हैं, उनको आपको बताना है कि जंगलों के गायब होने के लिए कौन से जिम्मेदार हैं। चलिए, which activities are responsible for the disappearance of forest? खानों का उत्खनन, डिगिंग ऑफ माइंस, यस, इससे जंगल कटते हैं, ठीक है। पहला, बांधों का निर्माण, कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम्स, यस, इसके लिए भी पेड़ काटे जाते हैं। बाजार में बेचने के लिए पत्तियां व जड़ी बूटियां इकट्ठा करना, नो। बांस की टोकरी बुना बुनना, यस, इसके लिए भी। गिरे हुए पत्तलों से पत्तल बनाना, नो। तो आप मुझे बताओ कि कौन कौन सी एक्टिविटी थी जो डिसअपियर हो रहे हैं हमारे फॉरेस्ट, उसके पीछे एक कारण है। तो आंसर आएगा A plus B plus D, यानी कि digging of mines, constructing dams और weaving baskets for from bamboo, बांस से टोकरी बनाना, बांध के निर्माण और खानों का उत्खनन। ए बी डी आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the your principal ask you to take class fifth students on an educational visit. पांचवी क्लास के बच्चों को आपको एजुकेशनल विजिट पर लेकर जाना है, आपके प्रिंसिपल ने ऐसा कहा है। What would you include while planning for such a visit to make it meaningful? ऐसे अवलोकन यात्रा को सार्थक बनाने के लिए आप अपनी योजना के अंदर क्या-क्या चीजें शामिल करेंगे। पहला ऑप्शन कहता है आपको यहाँ पर जहां जाना हो उसके बारे में जानकारी प्राप्त करने और पढ़ने के लिए विद्यार्थियों को कहना। दूसरा ऑप्शन है आनंद के लिए पर्याप्त भोजन और खेलों को साथ लेके जाना। तीसरा यह सुनिश्चित करना कि स्टूडेंट्स अनुशासित रहें और उस स्थान का शांतिपूर्वक अवलोकन करें, या क्रियाकलापों की एक स्तरीकृत शीट उस स्थान के बारे में तैयार करना और प्रमाणिक तथा सार्थक अध्ययन के लिए उसे विद्यार्थियों के साथ यात्रा से पूर्व साझा करना। प्रिपेयर स्ट्रक्चरल एक्टिविटी, हम क्या करते हैं ऐसे में, हम स्ट्रक्चर्ड एक्टिविटी करते हैं।
आपको आपकी क्लास में मान लो एक लेसन है जिसके अंदर लाल किला, लाल किले का जिक्र है, तो आप लाल किला दिखाने बच्चों को लेकर गए, तो लाल किला जब आप देखने जाएंगे तो क्या क्या एक्टिविटी होंगे, वो स्ट्रक्चर्ड एक्टिविटी होगी, यानी कि उसकी प्लानिंग आप पहले से ही कर लेंगे। प्री प्लान्ड एक्टिविटीज होगी आपकी, प्री प्लान्ड आपकी विजिट होगी, और सेम टाइम आप क्या करेंगे ये भी देखेंगे कि बच्चे साथ के साथ मीनिंगफुल प्लस ऑथेंटिक स्टडी कर रहे हैं या नहीं, मीनिंगफुल प्लस ऑथेंटिक लर्निंग हो रही है या नहीं, ये भी आप जरूर देखेंगे। मीनिंगफुल प्लस ऑथेंटिक लर्निंग हो रही है या नहीं, ये आप देखेंगे कि बच्चे कुछ चीज़ को देख रहे हैं या सिर्फ इधर उधर अपनी आंखें ही सेक रहे हैं, ये चीज़ें आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि जब भी कक्षा पांचवी के करीब के छात्रों को एक शैक्षिक यात्रा के लिए आप कहेंगे तो टीचर उस जगह की यात्रा करने से पहले ही उस जगह के बारे में अलग-अलग एक्टिविटी क्रिएट करा लेगा। पहले क्लासरूम के अंदर ही उस जगह के बारे में क्विज खुला खिला लेगा बच्चों को, एक्टिविटी शीट तैयार करवा लेगा बच्चों की, और बच्चों के साथ जो है ये सब चीज़ें शेयर करने से क्या होगा कि जो लर्निंग होगी वहाँ पर जाने के बाद, जो एक्टिविटियाँ होंगी वहाँ पर जाने के बाद, वो काफ़ी प्रमाणिक होंगी। तो लास्ट डी आंसर यहाँ पर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है the section of survey and write for class fifth in EVS primarily aims at, यानी कि कक्षा पांच की ईवीएस की बुक के अंदर आपने सर्वेक्षण और लेख, सर्वेक्षण का मतलब है ऑब्जर्वेशन, सर्वे करना, और लेखन का मतलब है राइटिंग, यानी कि पहले ईवीएस के अंदर पांचवी क्लास के बच्चे को पहले तो टीचर ऑब्जर्व करने को कहता है और जो चीज उसने ऑब्जर्व की उसको फिर लिखने को कहता है। तो टीचर क्या कर रहा है, टीचर बच्चे को सीखने के मौके उपलब्ध करा रहा है और उसे कह रहा है कि पहले आप चीजों को ऑब्जर्व करो और फिर उनके बारे में लिखो। यानी कि पहले तो आप जो है क्या करें, पहले तो आप ऑब्जर्व करने के लिए बच्चे को कुछ दें, यानी कि बच्चे को शिक्षा के अवसर उपलब्ध कराएं और फिर बाद में उन चीजों को सीखने और समझने के लिए बच्चों को खुद कहें। Option number B, providing opportunity to student to explore and learn. इसका मौका दिया है एक्सप्लोर एंड लर्न, खुद खोज कर सीखो। अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर के ईवीएस की पाठ्यचर्या को शुद्ध विज्ञान और सामाजिक विज्ञान की कंसेप्ट को सम्मिलित करके विकसित किया गया है, ऐसा करने का मुख्य उद्देश्य क्या है? EVS curriculum at primary stage has been developed to include pure science as well as social science concept. This has been done primarily to, यानी कि क्यों प्राथमिक स्तर पर ईवीएस को जो है विज्ञान और सामाजिक के एक रूप में पढ़ाया जाता है। देखिए विज्ञान देखिए, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान एक ही विषय पर्यावरण अध्ययन के रूप में पढ़ाया जा रहा है, क्योंकि एकीकृत पाठ्यक्रम विज्ञान के इस एकीकृत प्रकृति को उजागर करना चाहिए। ये एकीकृत तरीका है, इंटीग्रेटेड जो है सॉल्यूशन है बच्चों को पढ़ाने का, जिसमें पर्यावरण अध्ययन के रूप में विज्ञान और सामाजिक विज्ञान को एक साथ पढ़ा दिया जाता है। और इसके अंदर जो करिकुलम होता है वो स्टूडेंट्स की डेली लाइफ के साथ जो है लर्निंग को जोड़ता है, जिससे कि और ज़्यादा मीनिंगफुल जो है आपकी लर्निंग हो जाती है। तो आंसर क्या होगा? शिक्षार्थियों को पर्यावरण के साकल्यवादी ढंग से देखने योग्य बनाना। साकल्यवादी का मतलब क्या होगा? Holistic manner. Enable to learner, enable a learner to look at environment in holistic manner. Option number A यहाँ पर बिल्कुल ठीक होगा, क्योंकि आप साइंस सोशल स्टडीज के रूप में इकट्ठा करके आप पढ़ाएंगे तो ये तरीका होगा इंटीग्रेटेड तरीका, यानी कि मिला जुला तरीका। और इससे क्या होगा, इससे बच्चे का जो है होलिस्टिक जो मैनर होगा उस तरीके से डेवलपमेंट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, the skill required to read a map include. एक नक्शा पढ़ने के लिए, एक मैप पढ़ने के लिए आपके पास कौन कौन से स्किल होने चाहिए? देखिए, आपको तीन चीजों की जो है, तीन चार चीजों का पता होना चाहिए। पहला होना चाहिए रिलेटिव पोजीशन, यानी कि जो आपकी स्थिति है, जो आपका रिलेटिव डिस्टेंस है, जो आपकी दूरी है, और जो आपकी डायरेक्शन है। रिलेटिव पोजीशन, दूसरा डिस्टेंस और तीसरा डायरेक्शन। तो यहां पर आंसर क्या होगा बताइए मुझे? स्थान, दूरी और दिशाओं के संबंध को, स्थिति को समझने की क्षमता। ऑप्शन नंबर डी यहां पर बिल्कुल ठीक होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, चार भावी शिक्षकों से कक्षा पांच के स्टूडेंट्स के लिए मूल विषय यात्रा पर प्रस्तुतिकरण करने के लिए कहा गया। आप मुझे बताइए कौन सा बेस्ट होगा। Four teachers were asked to make a presentation on the theme travel for class fifth. Each of the each of them mainly focus on one of the following strategies. चार टीचर हैं आपके, राम, श्याम, सोनू और ब्रिजेश। ये मान लो चार आपके जो है टीचर हैं। इन चारों को बोला गया कि आपको ट्रेवल यानी कि यात्रा, इसके ऊपर एक असाइनमेंट बना के लाना है बच्चों के सामने प्रेजेंट करने के लिए। तो आप मुझे बताना कि कौन सा बेस्ट होगा। यात्रा के विभिन्न साधनों को दर्शाने वाले चार्टों का उपयोग करो और उनकी व्याख्या करो। Using chart to show different models of travel along with explanation. दूसरा है आपका using text book content to explain different models of travel, यानी कि बुक की मदद से आप यात्रा करने की अलग अलग विधियों को दर्शाएंगे। तीसरा है asking student to collect pictures of different modes of travel and prepare a scrap book. विद्यार्थियों को यात्रा के साधन के अलग अलग चीज़ों के चित्रों को स्क्रैप बुक पर चिपकाने के लिए आप बोलेंगे, या फिर विद्यार्थियों से यात्रा में उपयोग किए गए विभिन्न साधनों के अनुभवों का वर्णन करने के लिए आप कहेंगे। Asking student to narrate their own travel experience using various modes of travel, यही आंसर होगा। आप बच्चों को बोलेंगे कि आज आज तक आप जितने भी जो है संचार के जितने भी आप जो है साधनों में बैठे हो एक जगह से दूसरे जाने के लिए, आप हमें बताएं और अपने अनुभव को बताएं। क्योंकि आपको पता है एक चीज, जो विद्यार्थी औपचारिक यानी कि लेखन कार्य में, देखिए यहां पर आप एक चीज देखते हैं कि यहां पर ये जो काम होगा इसके अंदर बच्चा अपने अनुभव शेयर करेगा, और सबसे अच्छा क्या होगा जब बच्चा अपने अनुभव शेयर करता है, तो ऑप्शन नंबर डी यहां पर बिल्कुल ठीक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, दोपहर के भोजन के बाद ईवीएस शिक्षण में जब आपको लगता है कि छात्र सबक में रुचि नहीं ले रहे हैं तो आप क्या करेंगे? सबक का मतलब है लेसन, सबक का मतलब लेसन। बच्चे इंटरेस्ट नहीं ले रहे तो क्या करेंगे? विषय को दिलचस्प बनाने के लिए ऑडियो विजुअल का उपयोग करेंगे, बिल्कुल ठीक है। आप उन्हें जो है फिल्म दिखा सकते हैं दोपहर के भोजन के बाद। अगर आपको लगता है कि इंटरेस्ट कोई नहीं ले रहा है तो आप सबसे बेहतर बेहतर तरीका वही होगा ऑडियो विजुअल एड यूज करने का। अगला तरीका, अगले क्वेश्चन में ईवीएस संक्षेपण डैश अर्थ में प्रयुक्त होता है। अगर इसको हम इंग्लिश में बोलें तो इंग्लिश में हम आपसे पूछेंगे the abbreviation EVS stand for, यानी कि ये जो ईवीएस है दोस्त ये किसके लिए जो है स्टैंड करता है, इसकी फुल फॉर्म क्या है। पहला है इन्वायरमेंटल स्किल्स, दूसरा है इन्वायरमेंटल साइंस, तीसरा है इन्वायरमेंटल सोर्सेज और चौथा है इन्वायरमेंटल स्टडीज। बताइए इसका आंसर क्या होगा। देखिए यहां पर अगर मैं ईवीएस संक्षेपण की बात करूं, अगर मैं बात करूं कि ईवीएस को आप फुल फॉर्म में क्या पढ़ेंगे तो यहां पर आएगा environmental studies. Option number D जो होगा दोस्त वो यहां पर बिल्कुल राइट आंसर होगा। और दोस्त आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि ये जितनी भी चीजें मैं आपको करा रहा हूं ये आपके Ctet के एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हमारे चैनल को दोस्त सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने दोस्तों तक भी हमारे जो है चैनल को पहुंचाएं, और जो ये वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूं इनको पूरा का पूरा आपको देखना है। और जैसा मैंने कहा कि आपके Ctet के एग्जाम में नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा चीज़ें आ जाएंगी जो मैं आपको करा रहा हूँ, क्योंकि मॉक टेस्ट, नोट्स और पीडीएफ ये सारी चीज़ें बाइलिंगुअल हमारे बैक टू स्कूल के एंड्रॉयड एप्लीकेशन पर हैं, और आपको बस जल्दी से इसको इंस्टॉल कर लेना है और इंस्टॉल करने के बाद सब्सक्रिप्शन लेना है, जैसे आज भारती ने लिया और कल काफ़ी स्टूडेंट्स ने लिया, जैसे श्वेता, अमृता, नेहा, सोनू और विवेक। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों आपसे मुलाकात करता हूं। सुपर टेट की तैयारी भी आपकी शुरू हो गई है, पहली वीडियो काफ़ी जल्दी आने वाली है, तो वेट कीजिएगा और सपोर्ट कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं दोस्त, टेक केयर।